नमस्कार दोस्तों, Dharmis Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम मिर्ची का इंस्टेंट अचार बनाएँगे, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे हम पाँच से दस मिनट में बना सकते हैं। और घर पर मिलने वाली आसान सी सामग्री के साथ बनाएँगे तो ये सबके लिए बनाना बहुत ही आसान रहेगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना इंस्टेंट मिर्ची का खट्टा मीठा अचार।
मिर्ची का खट्टा मीठा इंस्टेंट अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 300 ग्राम हरी वाली मिर्च ली है। ये लाइट ग्रीन कलर की मिर्ची ली है, जो ज़्यादा स्पाइसी नहीं है। और मिर्ची को मैंने अच्छे से धो लिया था और पोंछ लिया था, क्योंकि मिर्ची में पानी की मात्रा नहीं रहनी चाहिए। और एक मीडियम साइज़ की तोतापुरी केरी ली है, इसे भी मैंने अच्छे से धोकर पोंछ लिया था। अब यहाँ पर मैंने डंठन नहीं हटाए हैं। बिना डंठन हटाए हम मिर्ची में इस तरह से बीच में कट्स लगा देंगे। तो सभी मिर्ची में इस तरह से कट लगाएँगे और केरी के भी छिलके निकाल लेंगे और मिक्सी जार में छोटे छोटे टुकड़े करेंगे। अब इसे महीन पीस लेंगे। अब अचार के लिए एक झटपट वाला मसाला बनाएँगे। तो इसके लिए मिक्सी जार में चार टेबलस्पून पीली वाली सरसों लेंगे। आप चाहे तो काली वाली सरसों भी ले सकते हो। उसी के साथ तीन टेबलस्पून हम सौंफ ऐड करेंगे।
दो टेबलस्पून साबुत सूखा धनिया भी ऐड करेंगे।
एक टेबलस्पून आमचूर पाउडर ऐड करेंगे और डेढ़ टेबलस्पून नमक ऐड करेंगे और आधा टेबलस्पून काला नमक भी ऐड करेंगे। आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। अब इन सभी सामग्री को महीन पीस लेंगे। जितना हो सके उतना हम इसे बारीक पीस लेंगे। तो इस तरह से हमें बिल्कुल बारीक पीसना होगा। अब पीसे हुए मसालों को हम एक बॉल में निकाल लेंगे। उसी के साथ एक टीस्पून हींग ऐड करेंगे और दो टेबलस्पून सरसों का तेल भी ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने कच्चा तेल ही यूज़ किया है, क्योंकि बाद में हम अचार को पकाने वाले हैं। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मसाले में अच्छी सी बाइंडिंग आ गई है। तो ये हमारा अचार बनाने के लिए मसाला रेडी है। अब मिर्ची में हम मसाला स्टफ़ करेंगे। अच्छे से प्रेस करते हुए मसाला स्टफ़ करेंगे। तो इस तरह से हम सारी मिर्ची स्टफ़ करेंगे। तो सभी मिर्ची को स्टफ़ करने के बाद थोड़ा सा मसाला बचा है, जिसका हम बाद में यूज़ करेंगे। अब केरी को भी मैंने इस तरह से बिल्कुल महीन पीस लिया है। अब अचार बनाने के लिए पैन में वन फोर्थ कप जितना सरसों का तेल लेंगे।
तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब आधी टीस्पून कलौंजी ऐड करेंगे। अब उसी के साथ आधी टीस्पून हींग ऐड करेंगे और थोड़ा सा भून लेंगे। कलौंजी मतलब प्याज का बीज नहीं है, प्याज का बीज और कलौंजी दोनों बिल्कुल अलग है। तो जो फ्रेंड्स प्याज और लहसुन नहीं खाते वो भी कलौंजी खा सकते हैं। आधी टीस्पून हल्दी पाउडर भी ऐड करेंगे और थोड़ा सा भून लेंगे। अब हमने जो मिर्ची स्टफ़ करके रखी थी वो सारी की सारी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट पका लेंगे। मिर्ची को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, तो इसे इस तरह से पलट पलट कर दो से तीन मिनट हम पकाएंगे तो मिर्ची थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी और हमें इसे पूरी तरह से गलाना नहीं है, हल्का सा इसे कच्चा ही रखेंगे। तो यहाँ हमारी मिर्ची पक गई है। अब उसी के साथ हमने जो केरी की प्यूरी बनाई थी वो भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर हमने नींबू का यूज़ नहीं किया है क्योंकि आजकल नींबू काफ़ी महंगे हो गए हैं और अचार में अगर हम नींबू डालेंगे तो बहुत ज़्यादा मात्रा में लगेगा। तो यहाँ पर हमने आमचूर और केरी की प्यूरी का यूज़ किया है, तो यहाँ पर हमें नींबू ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तेल मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा तेल ऐड किया है और केरी की जो हमने प्यूरी बनाई थी उसी के हिसाब से हम थोड़ा सा नमक भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। दो से तीन मिनट हम इसे चलाते हुए पका लेंगे। अब वन फोर्थ कप जितना गुड़ भी ऐड करेंगे और बचा हुआ जो मसाला था उसे भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको मिर्ची के अचार का खट्टा मीठा टेस्ट पसंद नहीं है तो यहाँ पर आप गुड़ की मात्रा स्किप कर सकते हो। इस अचार को आप बिना गुड़ भी बना सकते हो। अब इसे हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस गुड़ मेल्ट हो जाए तब तक हम इसे चलाते हुए पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि गुड़ और मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। तो यहाँ हमारा अचार रेडी है, जिसे हम गैस से उतार लेंगे। अचार को बिल्कुल ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसे एयरटाइट कंटेनर में भर देंगे। अब आप इस अचार को फ्रीज़ में तीन से चार महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हो। देखा ना दोस्तों, खट्टा मीठा मिर्ची का अचार बनाना कितना आसान है। इस आसान सी रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी वो भी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।